अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक मज़ेदार से रायते की रेसिपी। बहुत ही simple और बहुत ही मज़ेदार बनेगा। इसके लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा धनिया ले लिया है और इसको अच्छे से वॉश करके कट कर लिया है मोटा मोटा और इसको मैंने कूट लिया था। इसके बाद जी मैंने यहाँ पर दही ले लिया है और दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया था ताकि बीच में गुठलियाँ ना बने। जो धनिया मैंने कूट कर रखा था उसको मैं इसमें शामिल कर दूँगी दही में और इसको मिक्स कर लूँगी। उसको मिक्स करने के बाद मैं इसमें आ, मैंने प्याज काट लिया था और टमाटर और हरी मिर्च काट ली थी, मोटा मोटा काट लिया था और उसको मैं वॉश करके इसमें शामिल कर दूँगी। प्याज को आपने नमक लगा के रख देना है और उसके बाद इसे वॉश कर लेना है ताकि इसकी कड़वाहट जो है प्याज की वो ना मुंह में आए। उसके बाद इसे शामिल कर देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद मैंने नमक शामिल कर दिया था थोड़ा सा। नमक के बाद मैंने ज़ीरा पाउडर शामिल कर दिया था। अगर आपके पास साबुत ज़ीरा है, सफ़ेद ज़ीरा, तो आप उसे भी ड्राई रोस्ट करके शामिल कर सकते हैं। ज़ीरा पाउडर मैंने ले लिया था, इसे भी मैंने थोड़ा सा शामिल कर दिया था। उसके बाद मैं काली मिर्च शामिल कर दूंगी थोड़ी सी। ये देखिए जी, मैंने काली मिर्च भी शामिल कर दी थी। उसके बाद इसे मिक्स कर लिया था। बहुत ही मज़ेदार raita बना था। चावलों के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। यहाँ पर इस दिन मैंने biryani बनाई हुई थी और मैंने उसके साथ इसे सर्व किया था। बहुत ही मज़ेदार टेस्ट था। आप इसे दाल या सब्ज़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और उसके बाद मैंने इसे बोल में निकाल लिया था और इसको सर्व कर दिया था। उम्मीद है जी रायते की छोटी सी रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलूँगी नेक्स्ट रेसिपी के साथ किसी अच्छी सी वीडियो में। तब तक के लिए जी अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।